chhattisgarh को दो नए प्रोजेक्ट का, दो महत्वाकांक्षी परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित किया। यह 50 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट है, जिससे कि आने वाले दिनों में ट्रेन परिचालन की भी संभावनाएं हो सकती हैं। उसलापुर, उसलापुर और bilaspur के मध्य यह फ्लाईओवर है। यह 10.5 किलोमीटर लंबी है, जिसकी लागत 303 करोड़ रुपया है। कंजेशन भरे यार्ड को, इस ट्रैफिक भरे यार्ड को यह जो लाइन बनने से, ये जो फ्लाईओवर बनने से बहुत सुविधा मिलेगी। हमारा ट्रैफिक जो है बहुत स्मूथ मूव करेगा।
प्रधानमंत्री narendra modi ने आज देश को कई बड़ी सौगातें दी हैं, जिसमें साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे में भी दो बड़ी सौगातें मिली हैं। दो बड़ी परियोजनाओं को प्रधानमंत्री narendra modi ने देश को समर्पित किया है। हमारे साथ सीपीआरओ साकेत रंजन जी हैं, सीधे उनसे बात करते हैं। सर, एक बड़ा दिन है आज, दो बड़ी परियोजनाएं साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की प्रधानमंत्री narendra modi ने देश को समर्पित की हैं। कौन सी ये परियोजनाएं हैं जो हमारे यहाँ संचालित हैं और इसकी सौगात अब किस तरह से मिलने वाली है और क्या कुछ इसका लाभ साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे को होने वाला है?
दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे और खासकर chhattisgarh के लिए आज का यह दिन बहुत ही गौरवशाली दिन था, क्योंकि प्रधानमंत्री narendra modi जी ने chhattisgarh को दो नए प्रोजेक्ट का, दो महत्वाकांक्षी परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित किया और उसे आज से वह कार्यान्वित हो गया है। यह परियोजनाएं हैं 50 मेगावाट सोलर पावर प्लांट भिलाई और bilaspur Uslapur rail over rail flyover. यह दोनों परियोजनाएं बहुत ही महत्वाकांक्षी परियोजनाएं थी। सबसे पहले बात करते हैं सोलर पावर प्रोजेक्ट के बारे में। यह 50 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट है, जिससे कि आने वाले दिनों में ट्रेन परिचालन की भी संभावनाएं हो सकती हैं। क्लीन एनर्जी, ग्रीन एनर्जी की संकल्पना जो हमारी चल रही है और देश को जो चल रहा है 2030 तक रेड पूरा जो कार्बन इमिशन को जीरो करना है, उसके लिए बहुत मील का पत्थर यह परियोजनाएं साबित होगी। इसके अतिरिक्त यह परियोजना प्रतिवर्ष छियासी हज़ार billion carbon ton, billion ton carbon का उत्सर्जन कम करेगी प्रतिवर्ष। इससे राजस्व की बचत होगी और प्लस 106 मिलियन यूनिट सोलर पावर का ये जनरेशन करेगी। जहाँ तक बात है Bilaspur Uslapur R O R solar power Bilaspur Uslapur R O R flyover जो हमारा है, यह उसलापुर, उसलापुर और bilaspur के मध्य यह फ्लाईओवर है। यह 10.5 किलोमीटर लंबी है, जिसकी लागत 303 करोड़ रुपया है और यह आज इसका लोकार्पण किया गया। यह परियोजना बेसिकली एक महत्वाकांक्षी परियोजना है जो कि मुंबई मुंबई हावड़ा मेन लाइन से कटनी की ओर यानी कि उत्तर भारत की ओर जाने वाली ट्रेन को सीधे कनेक्ट करती है। जो इससे पहले एक चूँकि bilaspur यार्ड एक बहुत कंजेशन वाला यार्ड था और बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक वाला यार्ड था, इस कंजेशन भरे यार्ड को, इस ट्रैफिक भरे यार्ड को यह जो लाइन बनने से, ये जो फ्लाईओवर बनने से बहुत सुविधा मिलेगी। हमारा ट्रैफिक जो है बहुत स्मूथ मूव करेगा। यार्ड में जो कंजेशन था वो खत्म होगा, जो क्रॉस मूवमेंट था यार्ड का वह भी खत्म होगा।
सर, क्या माना जाए दोनों ही परियोजनाओं से रेल यात्रियों को भी फायदा होने वाला आने वाले दिनों में और तमाम जो रेलवे के क्षेत्र में आपके विकास के कार्य चल रहे हैं उसमें भी इससे गति आएगी?
निश्चित तौर पर हम दो इसमें मैं कहना चाहता हूं कि bilaspur उसलापुर फ्लाईओवर जो है यह यात्रियों को प्रत्यक्ष रूप से फ़ायदा पहुंचेगा, क्योंकि इसमें ट्रेनों की गति बढ़ जाएगी, मूवमेंट हम, हमारा स्मूथ हो जाएगा। जो पहले Bilaspur यार्ड में कंजेशन होता था वह कंजेशन खत्म होगा। निश्चित तौर पर इससे यात्रियों को प्रत्यक्ष रूप से फ़ायदा होगा। और जहां तक सोलर पावर प्रोजेक्ट की बात है, यह प्रत्यक्ष रूप से पूरे देशवासियों को इसमें फ़ायदा होगा, क्योंकि इसमें छियासी हज़ार टन प्रतिवर्ष कार्बन का उत्सर्जन कम होगा। ये न केवल यात्री बल्कि देश के आम नागरिक भी इससे लाभान्वित होंगे। देश की जो जलवायु परिवर्तन जो संकट जो आ रहा है उससे भी यह दूरगामी इसका प्रभाव पड़ेगा। इसके अतिरिक्त आने वाले दिनों में ट्रेन का ही परिचालन होगा, तो क्लीन एनर्जी ग्रीन एनर्जी का जो हमारा कॉन्सेप्ट है वह इसमें लागू होगा।
सर, ये दोनों ही परियोजनाएं क्या माना जाए chhattisgarh में खास तौर पर ये दोनों परियोजनाएं पहली बार हैं जब इन दोनों परियोजनाओं पर काम हुआ है और रेलवे फ्लाईओवर हो चाहे वो 50 मेगावाट का आपका सोलर पावर प्लांट हो।
ये chhattisgarh की हम कहें तो ROR ये पहली बार क्रियान्वित हुआ और 10.5 किलोमीटर लंबी है यह, तो निश्चित तौर पर यह एक महत्वाकांक्षी परियोजना थी। और रेल में बात की जाए तो देश का यह दूसरा 50 मेगावाट का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है रेलवे का, और यह कॉन्सेप्ट जो है क्लीन एनर्जी को बिल्कुल chhattisgarh में बिल्कुल लागू किया जाएगा।
बिल्कुल, तो ये दोनों परियोजनाएं न केवल साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे के लिए बल्कि chhattisgarh के लिए भी महत्वपूर्ण है, जिसकी सौगात आज प्रधानमंत्री नरेंद्र हाथों, narendra modi जी के हाथों देश को मिली है, chhattisgarh को मिली है। कैमरा सतीश मिश्रा के साथ जितेंद्र थवाईत, IBC24, bilaspur।